तो हेलो एवरीवन, ये है मेहता सिक्योरिटीज़ के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट। तो आगे यहाँ पर एनालाइज करके देखते हैं इस शेयर के रिजल्ट्स यहाँ पर कैसे आए हैं। तो शुरुआत करते हैं यहाँ पर इस शेयर के टोटल इनकम से। तो ईयरली बेसिस में यहाँ पर जो इनकम है वो 15.68 लाख था, जो क्वार्टरली बेसिस में 2.69 लाख यहाँ पर हो गया है। क्वार्टरली बेसिस में यहाँ पर जो शेयर की इनकम है वो यहाँ पर डिक्रीज़ हुई है। अभी शेयर के टोटल एक्सपेंसेस की बात करें तो टोटल एक्सपेंसेस जो है शेयर का ईयरली बेसिस में 6.85 लाख था, जो क्वार्टरली बेसिस में 6.13 लाख यहाँ पर हो गया है। इनकम के साथ साथ यहाँ पर जो है शेयर के एक्सपेंस भी डिक्रीज़ हुए हैं। इस शेयर की बात करें यहाँ पर टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम की, total comprehensive income yearly basis में 0.89 लाख था, ब्रैकेट में था यानी लॉस में था। अब जो है 2.15 लाख यहाँ पर हो गया है, ब्रैकेट में है यानी कि लॉस में है। आगे हम इस शेयर के अर्निंग पर शेयर को भी देख लेते हैं। Earning per share yearly basis में टू पैसे था, ब्रैकेट में है यानी लॉस में है। अब जो है फोर पैसे यहाँ पर हो गया है, ब्रैकेट में है यानी कि लॉस में है। ओवरऑल एनालाइज करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो शेयर के रिजल्ट है वैसे मीडियम देखने को मिले हैं। और बात करें प्राइस लेवल की तो यहाँ पर थर्टी रुपये पॉइंट फोर्टी पैसे इस शेयर का प्राइस है। तो फिलहाल के लिए मिड टर्म के परस्पेक्टिव से आप इस शेयर को यहाँ पर होल्ड करके फिर सेल करना चाहे तो यहाँ पर सेल भी आप कर सकते हैं।